Hey guys, a very very warm welcome to everyone. नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जितने भी दोस्त यहाँ पर जुड़ रहे हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन आप सभी का। जितने भी दोस्त यहाँ पर हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज आज की इस कक्षा में।
ज़िंदगी अचानक रुक सी गई। I was detected with brain tumour पर हमने हार नहीं मानी।
one second, चलिए तो यार देखिए अभी जो है UPTET, SuperTET और CTET, ये तीन अगले एग्जामिनेशन है जिनको मैं इस वीडियो से, यानी कि जो इस सेशन में ले रहा हूँ वन थर्टी पी एम वाला, उससे कवर करने की कोशिश करूंगा। बीच में होली है तो काफ़ी आप लोग जो हैं होली वाले दिनों में मुझे पता है कि थोड़ा बिजी भी रहेंगे, ठीक है, तो पढ़ाई करते रहिएगा, छोड़िएगा मत, ठीक है, उस समय भी। बक बाकी आज के सेशन में हम लोग सीटेट एवं बाकी की सभी चीज़ें, चाहे वो यूपी टेट हो, सुपर टेट हो, इनसे रिलेटेड काफ़ी बढ़िया सा एक सेशन आज हम लोग कवर करेंगे दोस्तों। और उम्मीद करूंगा कि आप सब लोग इस पूरे के पूरे सेशन को बहुत दिल के साथ एंजॉय करेंगे, ठीक है। और अगर आपको बहुत ज़बरदस्त नोट्स चाहिए तो सिर्फ एक ही टेलीग्राम ग्रुप है, that is EVS by Lokesh sir. ये टेलीग्राम ग्रुप आपको ज़बरदस्त नोट्स देने के लिए जाना जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट साथियों। और देखिए चारू अभी भी स्टिल हमारी कक्षा में हैं, इनका एग्जामिनेशन भी हो गया है। ऐसे छात्रों से आप सब लोगों को सीख लेनी चाहिए कि देखो एग्जामिनेशन अपनी जगह है, लेकिन जो पढ़ाई है वो अपनी जगह होनी चाहिए। Very good, very very good, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, यहां पर पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, your friend remains ill because of weak teeths bones, है ना। आपका दोस्त है वो हमेशा कमजोर रहता है और उसके कमजोर दांत हैं, अस्थि हैं, उसके सही होने के लिए इनमें से कौन सा विकल्प सबसे बढ़िया है बताओ। अगर आप देखना चाहते हो उसे एकदम ठीक तो कौन सी चीज सबसे बढ़िया है? हम उसे चावल, नींबू, आंवला, गुड़ खिलाएं, घी, दाल, रोटी, चावल, सब्जी खिलाएं, दूध, सब्जी, पालक और फल खिलाएं, तेल, अंडा, चावल, रोटी खिलाएं। सर यूपी के you education minister ने बोला है कि यूपी में कोई टीचर्स की वैकेंट खाली नहीं, वैकेंसी है, लेकिन अभी निकालेंगे नहीं वो लोग, है ना, ये है एक्चुअली, ठीक है। आ, उन्होंने बोला है कि अभी हमारा जो स्टूडेंट से लेकर जो टीचर्स का जो हमारा रेशियो वो बहुत अच्छा है, लेकिन उनके मन में शायद अभी निकालने का नहीं है वैकेंसी। बट कोई बात नहीं, हम लोग किसी वैकेंसी के मोहताज हैं क्या पढ़ाई करने के लिए? बताइए साथियों, क्या जब केवीएस की वैकेंसीज नहीं थी तो हम लोग पढ़ाई नहीं कर रहे थे? केवीएस की पढ़ रहे थे ना थोड़ा थोड़ा, और क्वालिफाई भी कौन कर पाया कि जब वैकेंसी आई तो उसका इंतजार रहेगा हमारा, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, आप भी जानते हैं सरकार चुनाव के नज़दीक, अपने इलेक्शन के नज़दीक जो है वैकेंसीज भरना चाहती है। और अगर इलेक्शन हमेशा याद रखिएगा कम्युनल बेसिस पर होता रहा, धर्म के आधार पर होता रहा, तो एक इन दिन ऐसा भी आएगा जब वैकेंसी निकालने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी सरकारों को, अगर इलेक्शन धर्म के आधार पर वोट आसानी से मिल सकी तो गाइस। क्योंकि सोचिए अगर धर्म के आधार पर वोट मिल जाएगी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को, I am not naming any political party right, किसी को धर्म के आधार पर वोट मिल जाए, मान के चलो कि हिंदू मुझे वोट दे दो, ठीक है, बस खत्म, वहीं पर खत्म है। अगर मैं वोट ले लूं, मुस्लिम मुझे वोट दे दो, हिंदू मुझे वोट दे दो, है ना, ऐसे धर्म के आधार पर बांट दूं, बहुत सिंपल सी बात है। हिंदू अलग, हिंदुओं ने इसलिए वोट दे दी क्योंकि मुस्लिमों का नहीं है, और वैसे मुस्लिमों ने वैसे वोट दे दी क्योंकि हिंदुओं का नहीं, ठीक है, तो उस तरीके से आपने वोटिंग कर दी। और अगर उस आधार पर वोट होती रही हमेशा, तो इस देश में जरूरत क्या है काम कराने की? सोचो ना, वोट वैसे ही मिल रही है ना, राज उनका वैसे आ रहा है। हाँ, अगर काम के आधार पर वोट आई कि स्कूल नहीं बनवाए आपने, हम आपको वोट कैसे दे दें, आपने वैकेंसी नहीं भरी, आपको वोट कैसे दे दें, आपने फॉर्म नहीं निकाले, आपको वोट कैसे देख दें, तो इस आधार पर जब से वोट पड़नी शुरू होंगी, आएगा वो समय, एजुकेटेड लोग आएंगे, आप लोग आएंगे, ठीक है, तो तब जाकर वैकेंसीज लगातार आपको देखने को मिलेंगे। चलिए, तो सही आंसर है that is milk, vegetables, spinach and fruits, है ना, याद रखिएगा दूध, सब्जी, पालक और फल इसका सही आंसर है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से पहचाने जिसे उत्क्रमित किया जा सकता है। <clears throat> बताओ फटाफट से, इनमें से कौन से ऐसे विकल्प हैं जो जिसे उत्क्रमित किया जा सकता है, लाइक रिवर्स किया जा सकता है साथियों, बताइए फटाफट से। कोई बात नहीं यार, वैकेंसीज बहुत हैं आपके लिए, हरियाणा में आने वाली है, हरियाणा टेट की तैयारी करना स्टार्ट कर दो। ये जो पढ़ा रहा हूँ हरियाणा टेट में काम आएगा। इस बार हरियाणा टेट क्वालिफाई करके हरियाणा के अंदर जो है वैकेंसीज आएंगी उनको क्वालिफाई करना, ठीक है। चलिए, तो सही आंसर क्या है? The correct answer is preparing molten wax, है ना, याद रखिएगा। आ, सर मुझे सब्सक्रिप्शन लेना है, क्या प्रोसेस है समझा देता हूँ, प्रोसेस भी बहुत जल्दी, ठीक है, don't worry, फिर थोड़ा सा समय देंगे आप मेरे को, ठीक है, बीच में मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। चलिए, हाँ, तो सही आंसर है प्रिपेयरिंग मोल्टन वैक्स, मतलब मोम का घोल बनना हमारा उत्क्रमित व्यवहार है दोस्तों, याद रखिएगा। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल चेंजेस हैं दोस्तों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, Mount Everest is a part of, Mount Everest किसका हिस्सा है? <clears throat> Radhe Radhe sir, Radhe Radhe ji, Radhe Radhe, हरे कृष्ण, राधे श्याम, सीताराम, हैं। चलिए, माउंट एवरेस्ट नीचे दिए गए किस देश का भाग है? तिब्बत का है, ठीक है, नेपाल का है, भारत का है, चीन का है। यूपीटेट नहीं होगा क्या सर? फिर यूपीटेट क्यों नहीं होगा? अरे यार यूपीटेट क्यों नहीं होगा? क्वेश्चन बनता है क्यों नहीं होगा? होगा, पक्का होगा यूपीटेट। यूपीटेट एक ऐसा एग्जामिनेशन है, ठीक है, जिससे बोर्ड की कमाई होती है।
ये टेट एग्जामिनेशन नहीं रुकते कभी भी, समझ रहे हो? इनसे बोर्ड की कमाई होती है। तुम फॉर्म कितने का भरते हो? हज़ार रुपये का खर्चा कितने का आता है सरकार का? दो सौ रुपये का, आठ सौ रुपये कहाँ गए? बोर्ड की कमाई है ना। तो जिस एग्जामिनेशन से बोर्ड की कमाई होगी वो एग्जामिनेशन ना हो, ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। नेपाल याद रखिएगा, माउंट एवरेस्ट नेपाल में है साथियों। कहां पर है? नेपाल के अंदर है। माउंट एवरेस्ट नेपाल के अंदर हमें देखने को मिलती है। The three neighbouring state surrounding Mizoram are, Mizoram के जो निकटवर्ती प्रदेश हैं, प्रतिवर्ती प्रदेश हैं, वो कौन कौन से हैं? वो असम है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, असम है, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और असम है, त्रिपुरा, असम, मणिपुर है। दोस्तों बताइए कौन से हैं वो तीन स्टेट्स जो मिजोरम में, हमारे मिजोरम के तीन निकटवर्ती प्रदेश है कौन से हैं? हरियाणा के क्यों बताओ ना सर, हरियाणा के कोई बताओ ना सर। गोपाल, हरियाणा में एच टेट होगा और एच टेट के साथ ही 2024 में इलेक्शन है, उससे पहले पहले वैकेंसी निकल आएगी, उनका वैकेंसी निकल आएगी, उनकी जो ज्वाइनिंग है वो अगली सरकार में होगी, लेकिन वैकेंसी निकल आएगी। करीब 8000 पीआरटी टीचर्स की वैकेंसी आएगी हरियाणा में सिर्फ, ठीक है, 8000 पीआरटी टीचर्स की वैकेंसी आएगी। एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, हरियाणा में एक और अच्छी बात यह है कि किसी भी प्रकार का किसी एक राज्य के लोगों के लिए क्या नहीं है साथियों, रिजर्वेशन नहीं है। आप सब लोग जर्नल में कंसीडर किए जाएंगे, जितने भी बाहरी राज्य वाले हैं वो सब जर्नल में कंसीडर किए जाएंगे। तो 8000 में से अगर मान के चलो 4000 वैकेंसी जर्नल की होंगी, तो 4000 वैकेंसीज बेसिकली आप लोग पीआरटी की 4000 वैकेंसीज के लिए कंसीडर किए जाएंगे, आप लोग मान लो। और 4000 वैकेंसीज बहुत अच्छी वैकेंसीज होती हैं, ठीक है। तो त्रिपुरा, असम, मणिपुर इसका सही जवाब है। मिजोरम के जो निकटवर्ती प्रदेश तीन राज्य हैं वो मिजोरम, त्रिपुरा और असम है। अगला क्वेश्चन, स्लॉथ के बारे में कथन दिए गए हैं, उनमें से आपको ठीक कथन पहुंचाना, सही कथन पहचानना है दोस्तों। बताइए सर, CTET वैलिड है हरियाणा में? नहीं यार, CTET वैलिड नहीं है, एच टेट ही वैलिड है। एक बार तो कर दिया था सरकार ने, पर सरकार ने देखा हुआ क्या, हरियाणा सरकार भी गजब की सरकार है, समझाता हूँ हुआ क्या, उन्होंने CTET वैलिड कर दिया। अब CTET आसान आता है हरियाणा टेट से, है ना। हरियाणा का टेट बहुत डिफिकल्ट एग्जामिनेशन होता है, one of the difficult TET examination है। मतलब अगर मैं बात करूं तो सबसे डिफिकल्ट हरियाणा टेट, उसके बाद एमपी टेट, उसके बाद यूपी टेट, और सबसे आसान जो होता है वो होता है CTET. CTET का एग्जामिनेशन निकालना सबसे ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि उसमें आधा आधा भाग तो पेडागॉजी का होता है और पेडागॉजी अटेम्प्ट करना बहुत आसान काम होता है। हरियाणा वालों ने क्या किया, उन्होंने सीटेट को अलाउ कर दिया। तो जितने भी सीटेट पास कैंडिडेट थे वो खुश हो गए, है ना। और अगर मान के चलो फॉर एग्जाम्पल अब हेमंत है, हेमंत का सीटेट मैं वैलिड कर दूं, हरियाणा टेट वैलिड ना करूं, लेकिन हेमंत का सीटेट वैलिड कर दूं कि ये सीटेट की मदद से पेपर में बैठ पाएगा, भर्ती में बैठ पाएगा। अब एक बात बताओ, हेमंत का दोबारा से, ठीक है, हेमंत क्या दोबारा से हरियाणा टेट भरेगा जब उसका सीटेट ही पास है और सीटेट वैलिड है तो क्या देगा हेमंत एच टेट? नहीं देगा। कोई क्यों देगा? उन्होंने देखा कि उन्होंने एच टेट के फॉर्म निकाले, एच टेट के फॉर्म निकालने पर उन्होंने देखा चार दिन हो गए, चार दिन हो गए, कोई भर्ती, कोई फॉर्म ही नहीं भर के दे रहा है, कमाई नहीं हो रही है बोर्ड की। और जब पांचवा दिन आया उन्होंने फिर नोटिस निकाला कि जो हमने सीटेट को वैलिडिटी दी थी ना, वो अब वैलिड नहीं रहेगी सीटेट, आपको हरियाणा टेट ही क्वालिफाई करना होगा। अब आप बता दो ये टीईटी एग्जामिनेशन किस वजह से हो रहे हैं? यहां से साफ-साफ पता चलता है कि टीईटी एग्जामिनेशन का मकसद ये नहीं है कि एक ऐसे छात्र वहां तक पहुंचे जो वेल क्वालिफाइड हों। टीईटी एग्जामिनेशन का मकसद कहीं हद तक सरकारों के लिए ये बन गया है कि पैसे कैसे कूटे जाएं सर बच्चों से। वरना अगर ऐसा ही होता तो पूरा सेंट्रल लेवल का जो एग्जामिनेशन हो रहा है सीटीईटी, स्टेट्स की हिम्मत है उसे ना माने, उसी को अलाउ कर देते। ठीक है, तो सही आंसर क्या है? Correct answer that is yes, sloths live for, ठीक है, sloths live for about forty years, in that time they can move around eight trees, right. Sloth जो है वो 40 वर्ष तक जीते हैं और वो करीब 8 पेड़ बदल सकते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, ये एक डिस्टेंस वाला क्वेश्चन है, बताइए फटाफट से। आ, लखनऊ रेलवे स्टेशन और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी 504 किलोमीटर है, ठीक है। तो कई रेलगाड़ी इस दूरी को 7 घंटे में कवर करते हैं। इस रेलगाड़ी की मीटर प्रति सेकंड चाल क्या होगी? अभी फिलहाल सुपर टेट के उतने चांसेस नहीं है, मैं आपको बता दूं। यूपी टेट पहले होगा, पहले यूपी टेट होगा, ठीक है, और सी टेट होगा। तो अभी फिलहाल सिर्फ यूपी टेट की तैयारी कर लो। अगर आपका यूपी टेट क्लियर नहीं है तो यूपी टेट की तैयारी कर लो। सी टेट में अभी टाइम है, ठीक है। सी टेट आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है, सी टेट जो नेक्स्ट सी टेट होगा वो आप लोगों का अगेन दिसंबर में होगा, और उसके फॉर्म जो है बेसिकली कब आ जाएंगे, उसके फॉर्म आपको सितंबर में देखने को मिल जाएंगे। हाँ, एक नोटिफिकेशन अगस्त में देखने को मिल जाएगा कि भैया जो हमारा जो पेपर है वो दिसंबर में शेड्यूल्ड है, ठीक है। डिटेल्ड नोटिफिकेशन सितंबर में निकलेगा, अक्टूबर में फॉर्म निकल आएंगे, दिसंबर में पेपर होना शुरू, और नवंबर के एंड में आप लोगों के एडमिट कार्ड आ जाएंगे, ठीक है। जनवरी, दिसंबर से लेकर जनवरी तक पेपर चलेगा और मार्च में रिजल्ट।
अगले सीटेट का ये शेड्यूल है, ठीक है, समझ गए। आगे आंसर करो। तो सही आंसर है दैट इज 20, है ना। लखनऊ रेलवे स्टेशन और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के बीच में 504 किलोमीटर है। कई रेलगाड़ी जो है, कोई रेलगाड़ी इस दूरी को 7 घंटे में तय करती है। इस रेलगाड़ी की मीटर प्रति सेकंड औसत चाल क्या होगी, तो अभी बता देते हैं। मीटर प्रति औसत चाल क्या होगी, ध्यान से देखो, ठीक है। आपको क्या निकालनी है, चाल निकालनी है। चाल क्या होती है समझिए, चाल होती है स्पीड, ठीक है। स्पीड क्या होगी, मीटर पर सेकंड, यानी कि दूरी बटे समय, ठीक है। 504 डिवाइडेड बाई सात, सात सात उनचास, ठीक है, और सात दूनी चौदह, बहत्तर, एक किलोमीटर प्रति घंटे में आई है। लेकिन पूछिए उसने किसमें, मीटर पर सेकंड में, तो बहत्तर गुना पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह चौक बहत्तर, पाँच चौका बीस, बीस metre per second is the correct answer, है ना, twenty is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। सर क्या सीटेट में एक दो नंबर बढ़ेंगे प्लीज? हाँ, एक दो नंबर के तो बढ़ने के चांसेस हैं। जिन जिन क्वेश्चंस के सामने नौ लिखा आ रहा है आंसर की में, वो एक मार्क जोड़ के चलें, ठीक है। नौ, नौ आ रहा है किसी किसी के आंसर की में, एक दो तीन चार है ऑप्शन में, और कहीं कहीं नौ लिख रहा होगा, तो जहां नौ लिख रहा है वहां एक नंबर जोड़ते चलें अपना। पश्मीना ऊन किस जानवर से मिलती है? समर कन्नौजिया यूपीटेट का ही चल रहा है अब, ठीक है, यूपीटेट सीटेट दोनों का चल रहा है कंबाइन करके, ठीक है समर। चलो कुछ क्वेश्चन यूपीटेट के, कुछ क्वेश्चन सीटेट के हैं। इस क्वेश्चन का आंसर करो, पश्मीना ऊन किस जानवर से मिलती है? यस, सही आंसर है बकरी। पश्मीना ऊन हमारी किससे मिलती है? बकरी से मिलती है, ठीक है दोस्तों। पश्मीना ऊन हमारी बकरी से मिलती है। किससे मिलती है दोस्तों? बकरी से मिलती है, ठीक है। अगला, निम्न में से कौन से रोग मच्छरों से फैलते हैं? बताओ, इनमें से कौन से ऐसे रोग हैं जो मच्छरों से फैलते हैं? सर मेरे केवीएस में 120 मार्क हैं, सिलेक्शन होने का चांस है? प्रदीप झूठ नहीं बोलूँगा दोस्त, ठीक है, क्योंकि मैं उन टीचर्स में से नहीं हूँ जो खामखा की उम्मीद दे दो। देखो यार चांस कम है, हालत पतली है 120 नंबर पे, ठीक है, टू बी वेरी फ्रैंक हालत पतली है, ठीक। कट ऑफ मान के चलो <clears throat> 130 से ऊपर आएगी। हाँ कुछ टीचर्स होंगे जिनको बैच बेचना होगा इंटरव्यू का, वो आपको 110 कट ऑफ भी बता देंगे, वो 100, वो तो 100 भी बता देंगे, 80 भी बता देंगे कुछ लोग तो कि नहीं नहीं दो सौ, एक सौ अस्सी में से 80 पे कट ऑफ जाएगी, 100 नंबर गलत कर दो कोई दिक्कत नहीं है। मेरे को बैच नहीं बेचना इंटरव्यू का, तो मैं क्लैरिटी के साथ बता रहा हूँ, 130 से ऊपर वाले खुशी मनाए थोड़ी बहुत, ठीक है। चलो तो सही आंसर है निम्न में से कौन से मलेरिया, अ, मच्छरों से फैलते हैं? तो करेक्ट आंसर है एसीडी, है ना, एसीडी, मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया, ठीक है, ये हमारे मच्छरों से फैलने वाले रोग हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। तो कुछ रोगों हैं साथियों, अगर आप चाहें तो इनका स्नैपशॉट ले सकते हैं। टाइफाइड किससे फैलता है, ठीक है, तपेदिक किससे फैलता है, ठीक है, इसका भी स्नैपशॉट ले लीजिए। प्लेग किससे फैलता है और साथ ही टेटनस किससे फैलता है, कुष्ठ किससे फैलता है, इसका भी स्नैपशॉट ले लीजिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, ये जो रोग मैंने बताए ये सब यूपी टेट में काफी मददगार रहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अब आपको पता है दिखाने के लिए बड़े बड़े अलग अलग तरीके की किस्म के लोग मिलेंगे तुम लोगों को, कैसे मैं समझाऊंगा। ऐसा हो रहा है कहीं कहीं ऐसी वीडियोस नहीं बनी अभी तक कि किसी ने 2018 का कंपैरिजन कर रखा हो 2023 के साथ, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर देखो, क्या कहीं ऐसा नहीं हो रहा है कि 2018 का कंपैरिजन कर रखा हो कट ऑफ के साथ में कि 2018 में उतनी गई थी, इतने परसेंट गई थी, तो 2022 में भी उतने परसेंट जाएगी। उन महानुभाव से पूछ के देखो, ठीक है, उन महानुभाव से पूछ के देखो, पहली चीज़ पूछ के देखना कि क्या 2018 का जो पेपर है, आप सब बताओ, वो 2022 के पेपर दोनों में से कौन सा पेपर डिफिकल्ट था? ये डिफिकल्ट था, है ना, ये डिफिकल्ट था, ठीक। कंपटीशन कहाँ पे ज़्यादा है? कंपटीशन यहाँ पे ज़्यादा है फिलहाल। क्यों? क्योंकि 2018 से पहले 2017 में भी पेपर हुआ था, 2016 में भी पेपर हुआ था, तो जो ये सिलेक्टेड कैंडिडेट थे वो सालाना सीट ले रहे थे, लेकिन लगातार चार साल हो गए जिन्होंने वेट किया चार साल से, जो लगातार पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे, इस कंपटीशन को कोई ले ही नहीं रहा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इस कंपटीशन को कोई मान ही नहीं रहा है कि कंपटीशन बढ़ा है भैया 2022 में, 2023 में और बढ़ गया है कंपटीशन, ठीक, कोई मान ही नहीं रहा है। अब 2018 में बता रहे हैं कि देखो कभी भी ना 70% कट ऑफ नहीं गई, आज तक नहीं गई। मैं कह रहा हूं जाएगी, पक्का जाएगी, बहत्तर से तिहत्तर परसेंट कट ऑफ जानी है। मेरी बात कड़वी लग सकती है, लेकिन मैं याद, याद यकीन मानिएगा, मैं कभी भी चीज़ों को बिना सोचे समझे बोलता ही नहीं हूँ। मैंने कट ऑफ कितनी दी है, 136 से 142 दी है। मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, मुझे अपनी किरकिरी कराने का शौक नहीं है, मैं पागल नहीं हूँ कि मैं ऐसी कट ऑफ दे दूंगा। बहुत चीज़ें सोची हैं, ठीक। चलिए वापस से आते हैं। वर्षा के पानी का संचयन का उपयोग जो है संचित करना क्या कहलाता है, बताओ। तो that is known as yes rain water harvesting, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट से। तो सही आंसर है that is yes rain water harvesting, वर्षा पानी का संचयन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से पौधे का कौन सा कीटों का जाल फंसाता है और खा जाता है, बताओ फटाफट से। कौन सा ऐसा कीटों का भाग है जो कीटों को फंसाता और खा जाता है? सर बाकी के क्वेश्चंस में भी तो सही होगा, 120 तो सही है। प्रदीप यार मैं क्या ही कहूँ, अब देखो खुद देख लो, रिजल्ट आने वाला कुछ दिन में, ठीक है। चलो चलो तो सही आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है that is yes, pitcher plant है ना, घटपर्णी पौधा, घटपर्णी पौधा। इनमें से पौधों को कीटों को फंसाने वाला जो जीव है वो पिचर प्लांट है, ठीक है, ये रहा पिचर प्लांट। और जितने भी हमारे साथी हैं मैं उन सबको बताना चाहूँगा कि नॉन टीचिंग एग्जामिनेशंस की भी तैयारी करते रहो साथ में, ठीक है। कहीं पर एसएससी की वैकेंसी निकले, कहीं पर आपके राज्य में वैकेंसी निकले, जरूरी नहीं है टीचर ही बनोगे, ठीक है। तैयारी करते रहो अपने आसपास के एग्जामिनेशंस की भी। पौधे का वो भाग जो दांत के उपचार के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, दांत के इस्तेमाल के लिए, दांत में अगर दर्द हो तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। यस, लौंग <clears throat> हम लोग लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कभी दांत में दर्द होता है तो हमारा जो लौंग है, लौंग जो है काफ़ी है ना, वो हेल्पफुल रहता है लौंग। एक गांव का नाम वहां उगने वाले खेजड़ी पेड़ों के कारण पड़ा है। इस गांव के लोग पौधे, पेड़, जानवर इनकी बहुत देखभाल करते हैं। भारत में ये गांव कहां पर है बताओ, सही आंसर दीजिए। भारत में गांव कहां पर है? यस, करेक्ट आंसर राजस्थान में है ना। खेजड़ी सब लोग जानते हैं, राजस्थान के एक गांव का पेड़ है, ठीक है, बहुत ज्यादा फेमस है। इनमें से कौन सा एक स्थान केरल में है बताओ? वलसाड़, कोझिकोड, उडुपी या फिर मालाखेड़ा। KVS PRT का रिजल्ट कब तक आ जाएगा? भैया मार्च चल रहा है, मार्च के एंड तक आपको रिजल्ट दिख जाएगा, घबराओ मत। उनकी भर्ती जो हो जानी है मई में। यस, करेक्ट आंसर है कोझिकोड, है ना, कोझिकोड इसका सही जवाब है, ठीक है। कौन सा एक ऐसा स्थान है जो केरल में है? कोझिकोड हमारे एक ऐसा स्थान है जो केरला के अंदर है साथियों, याद रखिएगा। द होल मूंग और chana seeds are dipped overnight in water and left a day और two. The part of sprout which develop first. साबुत मूंग या चना रात भर पानी में भिगोकर एक या दो दिन के लिए छोड़ दिया जाता है। सबसे पहले जो अंकुरित होता है वो भाग कौन सा है? वो तना है, वो पत्ती है, वो जड़ें हैं, वो फल हैं, फ्रूट्स हैं। बताइए फटाफट से। यस, करेक्ट आंसर इज वो जड़ें हैं, है ना, रूट्स हैं। साबुत मूंग जो है वो रूट्स वाला भाग है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ पर है बताइए फटाफट से। जो नेहरू पर्वतारोहण संस्थान है वो कौन सी जगह पे पड़ता है? पहले भी आया हुआ क्वेश्चन है, कराया हुआ क्वेश्चन है। बताइए नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कौन सी जगह पर है?
यस, उत्तरकाशी है ना, आया हुआ क्वेश्चन है। अगर आप इस बार के भी सीटेट में ध्यान से देखेंगे तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, पूछा गया नहीं पूछा गया? यस। रेड डेटा बुक क्या दर्ज करती है? रेड डेटा बुक जो है वो क्या दर्ज करती है साथियों, बताइए फटाफट से। चलिए, ओहो, ये फाइनली एडवर्टीजमेंट आ गई। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग टेक्स्ट बुक से कोर्स कैसे ले सकते हैं, जो छात्र पूछ रहे थे। इसके बाद हैं क्वेश्चंस, ठीक है, हम लोग पूरे क्वेश्चंस करेंगे थर्टी। अभी बस आ, एक मिनट की ऐड है, पूरी ऐड देख लो, ठीक है। एडवर्टीजमेंट मतलब आपको कोर्स लेने की एक प्रोसेस है बेसिकली, ठीक है। तो हम लोग गए यहाँ पर, हम लोग गए टेक्स्ट बुक की ऐप खोल ली हमने, ठीक है, डाउनलोड कर लेनी है अपने को। तो टेक्स्ट बुक की ऐप डाउनलोड कर ली हमने, टेक्स्ट बुक की ऐप खोल ली हमने इस तरीके से। टेक्स्ट बुक की ऐप खोलने के बाद इट विल टेक टाइम, थोड़ा सा समय लेगी, जस्ट बिकॉज मेरा मोबाइल जिससे मैं ये करा रहा हूँ वो बहुत स्लो है, ठीक है, और बैटरी भी इसकी बहुत लो है, पंद्रह परसेंट है, ठीक है। चलिए, तो हम लोगों को यहाँ पर देखो ये होम, टेस्ट, सुपर, ये जो सुपर है ना, इस सुपर पे क्लिक करना है, ठीक। सुपर पे क्लिक करने के बाद ऊपर से देखो, यहाँ से जो ऊपर वाला जो भाग है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देख रहे हो तो ये वाले भाग पे, ठीक है, यहाँ से आपको अगर यूपीटेट का कोर्स चाहिए तो यूपीटेट चुन लो, सुपर टेट का चाहिए सुपर टेट चुन लो, सी टेट चाहिए तो सी टेट चुन लो, ठीक है। सी टेट जैसे मान के चलिए हमें सी टेट चाहिए, इसमें कॉम्बिनेशन भी है, अगर आप सिर्फ सी टेट लेना चाहते हैं तो सी टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे मैंने सी टेट का मेरे को कोर्स चाहिए, ठीक, तो मेरे को यहाँ पे आना है और सी टेट के कोर्सेज पे क्लिक कर देना है। यहाँ सेकंड वाले पॉइंट पे कोर्सेज पे आकर ये पहला वाला जो कोर्स है सी टेट फुल कोर्स कम है ना, बाय लोकेश भारद्वाज, इस पे व्यू फुल कोर्स पे क्लिक कर देना है आपको। इस पे जैसे ही आप कोर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको ये नौ सौ निन्यानवे रुपये में मात्र मिल रहा है साथियों, छः महीने का। और इससे थोड़ा सस्ता कर लेते हैं, ठीक है। ज्वाइन नाउ पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे जो ज्वाइन नाउ है उस पर क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई कूपन करना है और कूपन में आपको लगाना है coupon L O K E S H B, Lokesh B है ना, बिना किसी स्पेस के लोकेश बी लगाना है। बूम। अब आपको ये जो है नौ सौ अट्ठाईस रुपये में मात्र नाइन टू एट रुपये में सीटेट की तैयारी, मतलब मात्र नौ सौ अट्ठाईस रुपये में आपको सीटेट की तैयारी करने को मिल जाएगी दोस्तों। तो काफी एक अच्छी खासी डील है। वैसे ही आप यूपीटेट ले सकते हैं, याद रखिएगा कूपन कोड जरूर याद रखिएगा, लोकेश भी कूपन कोड है, उसके बिना कोर्स लेंगे तो आपको डिस्काउंट नहीं मिल पाएगा दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। चलें, चलिए वापस से आते हैं हम अपने कोर्स पर। तो रेड डेटा बुक क्या दर्ज करती है दोस्तों? हाँ, सुपर टेट का भी कोर्स आ रहा है, बस आ गया बहुत जल्द, इस महीने में दो चार दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा। धीरे धीरे हम सारे कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, डोंट वरी, ठीक है। तो रेड डेटा बुक जो है वो इंडेंजर्ड स्पीसीज, प्लांट और एनिमल्स, ठीक है, संक-, संकटग्रस्त पौधे और जानवर हमें जो है देखने को मिलते हैं, ठीक है। यह है रेड डेटा बुक, आप देख सकते हैं अपने सामने। अच्छा, बाजरे की खेती से लेकर थाली तक का सही कथन क्या है, सही चरण क्या है? D triple S B P R T का भी कोर्स हम लोग लॉन्च करेंगे, अभी नहीं आया है, ठीक है। चारू कोर्स तो है ऑलरेडी सुपर टेट का, लेकिन हम लोगों का कोर्स नहीं है, समझ रहे हैं, मतलब हम टीचर्स का। उस पर आपको जब आप सीटेट का कोर्स लेंगे ना, तो आपको सिर्फ मेरा कोर्स नहीं मिलेगा, मेरे साथ Prateek Shivalik offline online coaching centre से नौ सौ अट्ठाईस रुपए में ही है, तीन सौ टेस्ट सीरीज नौ सौ अट्ठाईस रुपए में ही है, तीन सौ टेस्ट सीरीज, तीन सौ टेस्ट है ना, सिर्फ नौ सौ अट्ठाईस रुपए में। और जो तीन सौ क्लासेस है उनकी पीपीटी, उनके नोट्स, यही नौ सौ अट्ठाईस रुपए में ही, ठीक। चलो, तो सही आंसर है harvesting, threshing, winnowing and grinding. ये हमारा क्या है साथियों, ये बाजरे के बीच में सही कथन है, बाजरे के बीच का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया था, अरे वाह, अगला क्वेश्चन ये रहा। वन्य जीव संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उद्यान महत्वपूर्ण है। भारत में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान सबसे पुराना है, ओल्डेस्ट कौन सा है बताओ? काजीरंगा नेशनल पार्क है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, D triple S B P R T का भी ले आइए सर, ले आएंगे भैया, ले आएंगे, सारे कोर्स ला रहे हैं धीरे धीरे करके। अभी हमें ज्वाइन किए चार महीने हुए हैं SuperCoaching पर, आप यकीन नहीं मानोगे हमारे पास दस हजार से ज़्यादा ऐसे स्टूडेंट हैं जो हमसे अब एप्लीकेशन में तैयारी कर रहे हैं। और अभी देखना रिजल्ट बहुत चमकाने वाला रिजल्ट होगा। जिस दिन रिजल्ट निकालेंगे ना हम K V S P R T वाला, उस दिन देखना कितने student, highest ranker I am definitely sure हमारी एप्लीकेशन से होगा और हम उसका इंटरव्यू लेंगे, हाईएस्ट रैंक वाला जो बंदा होगा। तो सही आंसर है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, है ना। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है वो याद रखिएगा, वो वन्य जीवन से है और भारत का सबसे, आ, भारत का जो है राष्ट्रीय उद्यान, सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। शेर के लिए कैसे याद रख सकते हो, मैंने बताया कि रॉयल है, रॉयल लोग जिम करते हैं, royal Bengali tiger, Jim, Jim Corbett national park is famous for royal Bengali tiger, है ना। आवाज आई, चलो आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा वनों उन्मूलन के परिणाम है? एसएसटी की क्लास, हाँ जी बिल्कुल एसएसटी की भी क्लास है। बताओ कौन सा इनमें से वन उन्मूलन का परिणाम है? वायुमंडलीय तापमान में वृद्धि, वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि, भूजल में वृद्धि या फिर बाढ़ और सूखा जैसी आपदाओं से वृद्धि। सर टाइम क्या है क्लास का? ये, ये वाली क्लास का या कोर्स वाली क्लास का?
चलिए, तो सही आंसर है ए बी डी, है ना, वायुमंडलीय तापमान, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि या फिर बाढ़ और सूखे जैसी आपदाएं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला question, endemic species are, endemic species कौन सी हैं, दुर्लभ प्रजातियां। यस सर, आपके पेड बैच का होगा, बट सर मेरे को तो पता नहीं। अच्छा, बट सर मेरा तो पता नहीं, सर आपके पेड बैच से होगा लेकिन मेरा पता नहीं। आप तो थे ना पेड बैच में, तो आपको तो पता है उसकी क्वालिटी क्या है। अच्छा, ये वाली क्लास का समय रोज दोपहर डेढ़ बजे होता है बेटा। तो species found in particular area, किसी एक स्पेसिफिक जो एरिया है वहां पर एंडेमिक स्पीसीज देखने को हमें मिलती हैं। साथियों, आप लोग 12 बजे हिमांशु सर की क्लास ले रहे हैं, तो क्या आप लोग 2:30 बजे मेरे ठीक बाद एसएसटी की क्लास ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं? एक बार एसएसटी पढ़ के तो देखिए हमारे सर से, यकीन मानिए आपको एसएसटी का इतना मजा आएगा जिसमें मतलब वो बहुत मतलब स्वाद दिला देंगे आपको एसएसटी पढ़ाते समय। जीवों में एक संबंध जिसमें एक जीव को साहचर्य से लाभ होता है तो दूसरे को हानि, उसको क्या कहा जाता है? सहजीवता, सहोपकारिता, प्रतियोगिता या परजीविता। एक को फायदा और एक को हानि, उसको हम लोग बोलते हैं पैरा, पैरा, आ, अरे मेरे मुंह में क्यों अटक रहा है वर्ड, पैरासिटिज्म, है ना, परजीविता। तो पैरासाइट्स होते हैं, उन्हीं पर आधारित होते हैं हमारे पैरासिटिज्म, है ना, याद रखिएगा। ठीक, तो अगर हम पैरासाइट्स की बात करें तो there are different kind of parasites जो हम पर अटैक कर सकते हैं। वायरस है, बैक्टीरियाज हैं, है ना, और साथ ही साथ अगर हम देखें तो जी प्लाज्मोडियम भी है, याद रखिएगा दोस्तों। ठीक है सर, टेलीग्राम चैनल कौन सा है आपका? ये रहा Telegram channel EVS by Lokesh sir. ठीक है, भारत में भोजन बनाने के लिए इनमें से किस प्रकार के तेल का उपयोग सबसे कम होता है? कल एक थोड़ा मुझे बाहर जाना पड़ा था, इमरजेंसी थी थोड़ी, ठीक है, तो I am really sorry कल क्लास नहीं हो पाई आप लोगों की। तो सही आंसर है ताड़ का तेल, है ना, ताड़ का तेल जो है वो भोजन बनाने में सबसे उपयोगी है। ठीक है, आगे, भारत में त्योहारों को एक ऐसा समूह जो पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। आलोक सर कहाँ? आलोक सर पेड बैचेस में है। आलोक सर वाईटी पे क्लास लेना उतना पसंद नहीं करते, वो कह रहे थे कि आ, मैं अपनी क्वालिटी को सिर्फ पेड में ही रखना चाहता हूँ। तो भाई ठीक है, हर कोई, हर कोई अपना फ्री है ना, तो वो पेड बैच में रहते हैं, पेड बैच की रिकॉर्डिंग्स चल रही हैं उनकी। तो होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्मदिन, है ना, याद रखिएगा, ये हमारे भारत के वो त्यौहार हैं जो पूर्णिमा के दिन मनाए जाते हैं। पूर्णिमा पूरा चांद होता है उस दिन, ठीक है, पूर्णिमा के दिन, याद रखिएगा, क्वेश्चन बहुत जरूरी है। अगला क्वेश्चन, कन्नौज शहर बहुत फेमस शहर है, ये किसके लिए बहुत ज्यादा फेमस है बताओ? कन्नौज उत्तर प्रदेश में है, उत्तराखंड में है, ठीक है, गुजरात में है, महाराष्ट्र में है कन्नौज।
सीटेट का एग्जाम जुलाई में है सर। अच्छा, कब, ऐसा कब हुआ? आएगा कोई नोटिफिकेशन सीटेट का जुलाई में? पूछ रहे हो या बता रहे हो? जुलाई में हो जाए तो बढ़िया यार, अगर जुलाई में पेपर हो जाए तो और अच्छी बात है। जुलाई में अगर पेपर है तो अब टाइम ही क्या रह गया, मार्च चल ही रहा है, अप्रैल मई जून, बस बीच में तीन महीने। बट ऐसा मुझे लगता नहीं है जुलाई में होगा पेपर, है ना। उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर है, ठीक है। तो एक ऐसा राज्य का जिला जिसका नाम उत्तर प्रदेश है, याद रखिएगा, ठीक। आगे बढ़िए, इनमें से तीन राज्य के समूह को चुनिए जिसका समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर है। बताओ बंगाल की खाड़ी पर कौन सा है? आया हुआ क्वेश्चन है, यूपी टेट में भी एक बार ऐसे क्वेश्चन पूछा गया है, सी टेट में भी ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है, तो बताइए। सर आपकी क्लास ऐप पर कितने बजे होती है? तीन बजकर तीस मिनट। आज लोग सब लोग ऐप पर मिलिएगा, पोल वाली क्लास होगी तीन बजकर तीस मिनट। अच्छा हाँ सुनिए, छः मार्च को, ठीक है, छः मार्च को एक सेशन कराने जा रहा हूँ जिसमें आपको books free of cost provide कराऊंगा मैं, किताबें, ठीक है, बुक्स फ्री में दूंगा, ठीक है, छः मार्च को, ठीक। तो भैया छः मार्च को जरूर आना दोपहर के डेढ़ बजे वाले सेशन पे, ठीक, डेढ़ बजे वाले सेशन में आना है आपको। और फिर पोल कराऊंगा आपको ऐप पर, जब ऐप पर पोल कराऊंगा उस पोल में जो विनर्स होंगे उनको किताब दी जाएगी, ठीक है। तो सही आंसर है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। एक कार है 1512 किलोमीटर की दूरी को 28 घंटे में तय करती है, ठीक है। इस कार की औसत चाल क्या है? आप कौन-कौन क्लास कराते हैं? हम सारी क्लासेस कराते हैं, सारी ए टू जेड क्लासेस कराते हैं। ऐप पर फ्री या पेड पर? तीन बजकर तीस मिनट पर तो ये फ्री वाली क्लास है ऐप पर, है ना। तो एक कार 1512 किलोमीटर की दूरी को 28 घंटे में तय करती है। इस कार की औसत चाल बता दीजिए, इसकी औसत चाल है 15 मीटर पर सेकेंड, ठीक। इस कार की जो औसत चाल है वो 15 मीटर पर सेकेंड है। गुजरात के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं बताओ? गुजरात के निकटवर्ती राज्य, <clears throat> यस, गुजरात के जो निकटवर्ती राज्य हैं वो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान है। आगे बढ़ते हैं। कुड़ुक कहाँ के लोगों की भाषा है? कुड़ुक कहाँ के लोगों की भाषा है? कुड़ुक भाषा मिजोरम, मणिपुर, मेघालय, झारखंड।
यस, याद रखिएगा कुड़ुख झारखंड के लोगों की भाषा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना दांडी यात्रा है। ये घटना कब घटी थी? 1940, 1930, 1927, 1913 में। बताओ, जो महत्वपूर्ण घटना घटी वो कब घटी थी? चलो, तो सही आंसर है ये 1930 में घटी थी, ठीक है, 1930 में। भारत की आज़ादी में जो पहली महात्मा गांधी के जो जीवन काल की जो घटना थी वो 1930 में घटित हुई थी, 1930 में। नीचे दिए गए पक्षियों की वह कौन सी प्रजाति है जिसकी आंख मानवों की भांति सामने की ओर होती है? टेलर बर्ड है, वीवर बर्ड है, रॉबिन, इंडियन रॉबिन है, उल्लू है। बताओ, मानवों की आग भांति आगे होती है जिसकी आंखें। यस, that is उल्लू। उल्लू की जो आंखें हैं वो आगे होती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। उल्लू की जो आंखें हैं वो आगे की ओर होती हैं, देख लीजिए आप उल्लू। उल्लू के बारे में एक और बात है, उल्लू सबसे साइलेंटली उड़ता है। उल्लू वो पक्षी है जो सबसे साइलेंटली उड़ना जानता है, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर आज दोपहर को साढ़े तीन बजे, ठीक है। एक बार फिर से जान लीजिए आपको किस तरीके से कोर्स लेना है, एक बार फिर से समझा देता हूँ, ठीक। जिसको भी कोर्स परचेज करना है सीटेट का, क्योंकि अभी डिस्काउंट चल रहा है ना उतना, फिर फिर मत कहना सर कोर्स वगैरह कैसे लेना है, ठीक है। एक बार और जान लो। तो देखो एप्लीकेशन है, Free classes की भी बता देता हूँ कैसे लेनी है। दोपहर तीन बज के तीस मिनट वाली Free क्लास कैसे लेनी है आप लोगों को। तो ये ऐप आ गई, आप पहले लॉगिन वॉगिन तो कर लेंगे ना, अपना नंबर वंबर डाल के, अपना नाम वाम भर के। Testbook की एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर ये एप्लीकेशन जो है डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अगर Free में क्लास चाहिए तो यहाँ पर जो दिख रहा है आपको सुपर, सुपर पे क्लिक करिएगा, ठीक है। सुपर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो कोर्स रहेंगे जो मैं इनरोल करके रखूँगा, ठीक है। कोर्सेज पे क्लिक कर लीजिए, जो कोर्स आपको लेना है, जैसे मान के चलो अभी सीटेट के कोर्स दिखेंगे, ये गोल होता है और ये कोर्सेज होते हैं, याद रखिएगा, ये गोल होता है, ये कोर्सेज होते हैं, ठीक। तो जैसे ही मैं सीटेट पे क्लिक करता हूँ तो सीटेट पे क्लिक करने के बाद व्यू कोर्स पे मैं क्लिक करूँगा। व्यू कोर्स पे क्लिक करने के बाद ज्वाइन नाउ पे क्लिक करूँगा। ज्वाइन नाउ पे क्लिक करने के बाद अप्लाई कूपन करूँगा। अप्लाई कूपन करने के बाद मैं यहाँ पे डालूंगा L O K E S H B, Lokesh B, है ना, बिना स्पेस के, और मुझे डिस्काउंट मिल जाएगा 35% का, ठीक है। You got 35% off. इस कूपन कोड से आपको 35% का डिस्काउंट मिलेगा। एक और चीज़ मैं बता दूं आप लोगों को, वो एक चीज़ और जान लो, आपको होम पर आना है। होम पर आने के बाद अगर आपको फ्री में क्लासेस चाहिए तो ये डेली लाइव क्लासेस दिख रही है फ्री, है ना, तो डेली लाइव क्लासेस फ्री पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। ठीक है, एक्सप्लोर डेली लाइव पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये कैटेगरी जो है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी है। अगर आपको मेरी चाहिए तो आप सीटेट सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से। ये रहा CTET and State TET, ये वाली जो दिख रही है कैटेगरी, ये सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो देख रहे हैं तीन तीस पर ये जो क्लास लगी हुई है, इस पर आप ज्वाइन सीरीज पे क्लिक कर देंगे तो आपको अपने आप नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करनी है। और ये जो क्लासेस है वो जैसे आज तारीख कितनी है, आज आज तारीख कितनी है, उन्नीसवां। तो ये जो क्लास है वो एक घंटे सत्रह मिनट में चलेगी, इसमें आ रहा है, उसमें नहीं आ रहा है क्योंकि स्क्रीन नहीं कर सकते तो इसलिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा है तीन तीस पे, मंडे टू फ्राइडे चलती है तीन तीस पर। तो बहुत अच्छी सी एप्लीकेशन में चीज़ें सोल्व कर दी गई हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। थोड़ी ऐप को भी थोड़ा सुधारा गया है ताकि आप लोग अच्छे से काम कर पाएँ, पढ़ पाएँ। कितने दिन ऑफर रहेगा कोई ऐसा श्योरिटी नहीं है कि कब तक ऑफर रहेगा, ठीक है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, आ, हम लोग ना काफ़ी, हम लोग जो काम कर रहे हैं लाइक we Testbook जो हमारी काम कर रहे हैं, हम लोग हम लोग काम कर रहे हैं बेसिकली <clears throat> जो फीस है उसको कम से कम करने पर और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को पढ़ाने पर, राइट। मतलब क्वालिटी एजुकेशन, सारे टीचर्स क्वालिटी वाले हैं, बट प्रॉब्लम वाज that कि जब क्वालिटी टीचर्स की बात आती थी तो लोग अपनी क्वालिटी के नाम पर ना बहुत पैसा वसूल कर लिया करते थे। लाइक सी टेट को लिटरली पाँच पाँच हज़ार छः छः हज़ार रुपये में कोर्स बेचे गए सी टेट के, जबकि हमने वो उन्हीं कोर्सेज को कहाँ ला के खड़ा कर दिया, नौ सौ अट्ठाईस रुपये में ला के खड़ा कर दिया। और इतनी क्वालिटी की चीज़ें सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को SuperCoaching पर ही मिल सकती हैं, इसीलिए इसका नाम SuperCoaching रखा हम लोगों ने, है ना, क्योंकि एक कॉन्सेप्ट था ये। और आपको एक और चीज़ मैं बता दूं, द पर्सन जो फाउंडर हैं Testbook के, ठीक है, he belongs to Bihar Madhubani, he is also a teacher, है ना। उन्होंने टीचिंग से ही करियर स्टार्ट किया, तो उनका विज़न जो है मेरे विज़न से मैच किया। उनका विज़न भी यही है कि हम लोगों को क्वालिटी एजुकेशन पहुंचानी है और कम से कम प्राइस पे पहुंचानी है। इसीलिए आप लोगों को मैं एक और चीज़ बता दूं कि Testbook का जो पास है वो ऑल ओवर इंडिया नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बिकने वाला, मतलब सबसे ज़्यादा सेल होने वाला पास है साथियों। सबसे ज़्यादा लोगों ने उसमें इनरोलमेंट कराई है और यकीन मानिए टेक्स्ट बुक किंग है कंटेंट का, उसके बराबर का अच्छा कंटेंट कहीं नहीं मिल सकता। ये मैं नहीं बोलता हूँ, आप लोग मेरी बात मत मानिए, टेस्ट सीरीज जाके देखिए, है ना, जो फ्री के डेमो टेस्ट हैं वो लगा के देखिए, आपको एहसास रहेगा कि यार कितना बढ़िया है, ठीक है। और ये विजन्स जो मैच करते हैं, मैं जहाँ भी मैं रहूँगा आप लोगों की भलाई के बारे में सोचता रहूँगा। और मैंने आपसे आज नहीं काफ़ी दिन पहले भी कहा था, याद करो कि मैं यहाँ पर जब तक हूँ, पिछली कंपनी में भी मैं जब तक ही था जब तक छात्रों के हित की बात थी। मैं आज आपको फिर बोल देता हूँ, जब तक ये कंपनी आपके हित के रहेगी तब तक मैं इस कंपनी के साथ हूँ, ठीक है। जब तक मेरे छात्रों का हित इस कंपनी में निहित रहेगा तब तक मैं इसके साथ हूँ। जिस दिन मेरी चलनी कम हो जाएगी, मेरी बातें माननी कम हो जाएंगी, मेरी बातें मानने मतलब जिस दिन मैं, मेरे छात्र मुझसे आके बोलें कि सर ये कोर्स तो सस्ता कराओ, और मैं अपने मैनेजमेंट में जाके बोलूँ कि नहीं सस्ता होना चाहिए, छात्र मांग रहे हैं, कहें नहीं सर हमें पैसा कमाना है, जिस दिन से ये सब हो जाएगा उस दिन मैं उस जगह पे नहीं टिकता हूँ, ठीक है। तो पिछली कंपनी छोड़ने का भी यही रीज़न और इस कंपनी में आने का भी यही रीज़न, बिकॉज ये लोग काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। टेक्स्ट बुक काफ़ी अच्छी कंपनी है और आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। और ये विज़न मैं 2018 से अपने साथ कैरी करके रखा रखा हुआ है। ऐसा नहीं कि मेरे को, मैं लॉन्ग टर्म काम नहीं करना जानता, मैं खूब टिकता हूँ। पिछली कंपनी में चार साल काम करके आया हूँ, चार साल अपनी ज़िंदगी के उस कंपनी में काम दिए हैं, जबकि पैसा कहीं भी बहुत ज़्यादा मिल सकता था, ठीक है। लिटरली मेरे को करोड़ों करोड़ों का ऑफर दिया गया था, लिटरली बता रहा हूँ, क्योंकि तुम सोचो ना, जो इंसान दस हज़ार लाइव बैठा रहा हो उसे करोड़ रुपए नहीं देते कंपनियाँ, खूब देती हैं, भर भर के देते हैं दस हज़ार लाइव बैठाने वाले कंपनियों, लेकिन नहीं दिया था। पैसे के पीछे नहीं हूँ, पागल नहीं हूँ भाई मैं। मेरे को अपने स्टूडेंट्स की अच्छी चीज़, अच्छी यादें अपने साथ लेके जानी है, that's why I am here. चलो साथ ही फिर मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए धन्यवाद, bye bye, take care, thank you so much. पढ़ाई करते रहिए, साढ़े तीन बजे मिलते हैं फिर एक और फ्री क्लास में। थैंक यू. ऐप पे मिलते हैं साढ़े तीन बजे, ठीक है।